तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? आप सबका स्वागत है एक बहुत ही अच्छे दिन पर। आज गाइस मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूं क्योंकि गाइस हमने खोल लिया है नया नया कार शोरूम। जी हाँ, मैंने अपने सारे के सारे पैसे आज तक मैंने जितने कमाए थे चोरी करके, अच्छे अच्छे काम करके, सारे कामों से जितने पैसे कमाए थे उससे हमने अपना शोरूम खोल दिया है। अरे साइमन क्या हो गया, तू क्यों इतना टेंशन में?
अरे अरे फ्रैंकलिन, बहुत ही बड़ी दिक्कत हो चुकी है।
क्या? कौन सी दिक्कत?
अरे फ्रैंकलिन, हमने जो शोरूम के लिए गाड़ियां मंगवाई थी उनकी डिलीवरी नहीं हुई है।
क्या अभी तक डिलीवरी नहीं हुई? अरे आज तो हमारे शोरूम की ओपनिंग है, अभी तक डिलीवरी कैसे नहीं हुई है?
अरे फ्रैंकलिन, वही तो मैं बोल रहा हूँ, बहुत बड़ी दिक्कत हो चुकी है। वो डिलीवरी वाले ने बोला है तुम्हें खुद जाके गाड़ियां लेकर आनी पड़ेगी।
क्या खुद जाकर?
और वो लॉस सैंटोस के अलग अलग कोनों में पड़ी है, तुम्हें जाकर सारी गाड़ियों को लाना पड़ेगा।
अरे साइमन, ये तूने क्या कर दिया? मैंने तुझे सिर्फ एक काम दिया था तो वो भी नहीं कर पाया। फटाफट से मुझे लोकेशन भेज, मैं जाकर गाड़ियां लेकर आता हूं। तो गाइस मैंने सोचा था हमारा साइमन बहुत ही काम का बंदा है, सारे के सारे काम बिल्कुल ढंग से कर देगा, पर इसने सबसे मेन काम ही नहीं किया, हमारी गाड़ियां ही नहीं मंगवाई। अब बिना गाड़ियों के शोरूम कैसे चलेगा? पर गाइस कोई बात नहीं, आज बहुत ही अच्छा दिन है, इसलिए हम गुस्सा नहीं करने वाले, सीधा जाएंगे और सारी की सारी गाड़ियां लेकर आते हैं। और अभी मुझे यहाँ पर लोकेशन भी आ चुकी है, तो चलो यार फटाफट से चलते हैं, गाड़ियां लेकर आते हैं। तो गाइस अभी हमें अपनी पहली गाड़ी मिल चुकी है, पर मुझे समझ नहीं आ रहा ये गाड़ी प्रिजन की पार्किंग में क्यों खड़ी है। अबे गेट खोलो, जाने दो मुझे। पता नहीं डिलीवरी वाले ने ये गाड़ी यहाँ पर क्यों रखी है, मुझे समझ नहीं आ रहा, पर कोई बात नहीं, फटाफट से ये गाड़ी ले लेते हैं। बनाना कार हमने मंगवाई थी अपने शोरूम के लिए, कितनी ज्यादा बढ़िया लग रही है, एकदम केले जैसी ये गाड़ी है। पीछे देखो इसका केले का निकल रहा है। चलो फटाफट से इसमें बैठते हैं और चलते हैं इस गाड़ी के अंदर।
हे लड़के रुक जा, मेरी गाड़ी कहाँ लेकर जा रहा है?
क्या आपकी गाड़ी? ओ चचा, ये मेरी गाड़ी है, वो डिलीवरी वाले ने यहाँ पे गलती से रख दी है।
क्या? कौन सा डिलीवरी वाला? चुपचाप यहाँ से निकल जा। हे लड़के, मैंने बोला ना ये मेरी गाड़ी है।
अरे अंकल ऐसे कैसे आपकी गाड़ी है? इसके पैसे मैंने दिए, मेरी गाड़ी है ये, मैं तो लेकर जा रहा हूँ।
हे रुक जा, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
अरे अंकल कहीं मर मुरा जाओगे, ये मेरी गाड़ी मुझे लेके जाने दो।
हे बाहर निकल, मेरी गाड़ी लेकर जाता है।
अबे तेरी ऐसी की तैसी, जाना यहाँ से, मुझे अपनी गाड़ी लेकर जाने दे, निकल यहाँ से निकल। मैं तो यहाँ से निकल रहा हूँ, ये अंकल तो पागल हो चुके हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो फाइनली हमें ये खतरनाक सी बनाना कार यहाँ पर मिल चुकी है। कितनी ज्यादा खतरनाक है, ऐसी लॉस सैंटोस में गाड़ी सिर्फ एक ही है जो कि हमारे पास है। तो गाइस हमारा शोरूम तो बहुत ही खतरनाक चलने वाला है, पर अभी तो हमें सिर्फ एक ही गाड़ी मिली है, हमें बाकी की गाड़ी लानी पड़ेगी। पर मुझे अभी भी समझ नहीं आ रहा वो प्रिजन गार्ड पागल क्यों हो चुका था। चलो फटाफट से साइमन के पास चलते हैं। और गाइस आप देख सकते हो हमारे शोरूम में आ चुकी है अपनी सबसे पहली पहली कार, जो कि है ये खतरनाक सी बनाना कार। फटाफट से इसको यहाँ पर खड़ा कर देते हैं।
वाह फ्रैंकलिन, तुमने अपनी पहली कार चुरा ली।
क्या चुरा ली?
अरे मेरा मतलब है लेके आ गए। मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
मेरी गाड़ी यहाँ पर लेके आया।
अरे ये क्या, ये प्रिजन वाला इधर कैसे आ गया? अरे अंकल मेरी बात सुनो, इस गाड़ी के मैंने पैसे दिए।
पैसे दिए? अभी तेरे पैसे निकालता हूँ।
अबे साइमन इसको बताना ये क्यों परेशान कर रहा है। अबे निकल यहाँ से, तेरी ऐसी की तैसी, कब से परेशान करे जा रहा है।
अरे फ्रैंकलिन मेरी बात सुनो, मुझे तुम्हें एक बात बतानी है।
क्या हो गया?
फ्रैंकलिन मैंने कोई गाड़ियां मंगवाई ही नहीं थी डिलीवरी के लिए, मैंने अभी तक हमारे शोरूम के लिए कोई गाड़ी खरीदी नहीं है।
क्या ऐसा कैसे हो सकता है? अबे तो तू क्या कर रहा था?
अरे तुम्हें तो बताइए, मेरी चार बीवी और अठारह बच्चे हैं, तो मैं थोड़ा बिजी था।
अबे तो साइमन मेरे को बोल देता, मैं इस प्रिजन गार्ड की गाड़ी चुरा के लेके आ गया।
अरे फ्रैंकलिन कोई बात नहीं, अब तो ये मर चुका है ना।
मर चुका है, मैंने प्रिजन के सामने इसको मारा था। मैंने सोचा था मैं कोई भी गलत काम नहीं करूंगा इस शोरूम के खुलने के बाद, पर साइमन तूने ये क्या करा दिया?
अरे फ्रैंकलिन ये आखिरी गलत काम होने वाला है, तो जल्दी जाओ और पांच छह गाड़ियां चुरा कर लेकर आओ ताकि हम अपने शोरूम को पूरा गाड़ियों से भर सके।
क्या और पांच छह गाड़ी चुरानी पड़ेगी?
हाँ फ्रैंकलिन ये आखिरी गलत काम होने वाला है।
अरे गाइस ये साइमन तो बिल्कुल ही पागल है। मुझे लगा था ये बनाना कार हमारी है, पर हमने इस प्रिजन वाले की गाड़ी चुरा ली और इसको यहाँ पर मार दिया है। इसकी बॉडी यहाँ से हटवा दियो, मैं जाकर और गाड़ियां लेकर आता हूँ। तो गाइस आखिरी बार गलत काम वापस से करना हमें शुरू करना पड़ेगा। सिर्फ पांच छह गाड़ी चुराऊंगा, ज्यादा नहीं चुराने वाला। फिर उसके बाद हम बिल्कुल अच्छे इंसान बन जाएंगे और अपना शोरूम बिजनेस संभालेंगे। तो चलो यार फटाफट से और भी गाड़ियां चुराते हैं। तो गाइस अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट जाके लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में लिख दो अच्छा इंसान बन जाओ, क्योंकि अगर आप कमेंट नहीं करोगे तो मैं फिर से चोरी करने चला जाऊंगा। तो अच्छा इंसान बन जाओ, कमेंट कर देना। और हम चलते फटाफट से गाड़ियां चुराने। अब गलत काम कर ही रहा हूं तो इनसे भी चुरा ही लेता हूं। ओ अंकल हटो फटाफट से, मुझे गाड़ियां चुराने जाना है। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं गाड़ियां चुराने। तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं अपनी अगली गाड़ी चुराने और आप देख सकते हो यहाँ पर उस गाड़ी के लिए बहुत ही खतरनाक लड़ाई चल रही है। मुझे इन सबको मारना पड़ेगा, बचाओ, गिर गया मैं तो। तो गाइस यहाँ पर ये सारे के सारे लोग उस गाड़ी को चुराने आए हैं, पर मैं इनको चुरा के रहूंगा। पुलिस वाले इनको रोक रहे हैं, मुझे इन सबको मारना पड़ेगा। तुम्हारी ऐसी की तैसी, ये लो।
अरे ये गाड़ी हमारी रहेगी।
इस गाड़ी में ऐसा क्या खतरनाक है जो ये लोग इतना तेज लड़ाई कर रहे हैं? रुक जाओ, मुझे इन सबको मारना पड़ेगा। ये ले टकले, तू भी ले, ये ले, ये ले, ये ले, सबको मार दूंगा। अभी भी बहुत सारे लोग वहां पर बचे, उन सबको मारना पड़ेगा। अरे ये लोग तो मेरे पीछे ही आ गए। ये लो, तुम सबको मैं मार दूंगा। स्टंट मार मार के इनको मारना पड़ेगा। तो अभी हमने इनको ही मार दिया और यहाँ पर आप देख सकते हो और भी लोग आ चुके हैं, इन सबको हमें मारना पड़ेगा। ये उस गाड़ी को चुराना चाहते हैं, पर मैं नहीं चाहता ये गाड़ी उस चुरा ले। ये लो, इसको भी मार दिया। और यहाँ पर ये एक और मचा है, इसको भी मार दिया। तो गाइस मुझे लगता है यहाँ पर मैंने सब लोगों को मार दिया। ये कैसे बच गया? तो फाइनली मैंने सारे के सारे लोगों को मार दिया है। और गाइस ये वो गाड़ी है जिसको ये चुराने की कोशिश कर रहे थे।
अब आप सोच रहे हो कि ये तो एक टायर है। नहीं, ये एक टायर नहीं है, ये एक खतरनाक सी गाड़ी आप देख सकते हो। इसके अंदर अभी मैं बैठ चुका हूं और इसको मैं ऐसे चला भी पा रहा हूं। ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, पर वो अलग बात है इसके अंदर चक्कर आ जाएंगे क्योंकि ये गोल गोल घूमे जा रहा है। पर गाइस यार कोई बात नहीं, आप देख सकते हो फाइनली हमें अपनी अगली गाड़ी भी यहाँ पर मिल चुकी है। थोड़े गुंडों को मारने के बाद हमें ये खतरनाक सी टायर वाली व्हीकल मिल चुकी है। ऐसी व्हीकल पूरे लॉस सैंटोस में किसी के पास भी नहीं है, सिर्फ हमारे पास है। क्योंकि हमें अपने शोरूम को बहुत ही ज्यादा अच्छी तरह चलाना है, इसलिए हमें ऐसी खतरनाक खतरनाक व्हीकल्स अपने शोरूम के अंदर रखनी पड़ेगी। तो चलो यार फटाफट से इसको रख के आते हैं अपने शोरूम पर। तो गाइस यार अभी आप देख सकते हो इस टायर को हम लोग लेकर आ चुके हैं अपने शोरूम पर और यहाँ पर फटाफट से इसको खड़ा करते हैं और इस टायर में से निकल जाते हैं। ये देख सकते हो इसका गेट भी बढ़िया तरीके से खुलता है, ये सही में बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। आराम से अंदर बैठो और चलाओ ये खतरनाक सा टायर।
अरे फ्रैंकलिन, ऐसी गाड़ी तो मैंने आज तक कभी नहीं देखी।
हाँ साइमन, मैंने भी ऐसी गाड़ी कभी नहीं देखी थी, पर अब ये हमारे शोरूम में रहने वाली है और इस गाड़ी को हम बेचेंगे millions of millions of dollars में। तो चलो यार दो गाड़ी हमारे पास हो चुकी है, पर अभी भी हम यहाँ पर रुक नहीं सकते, हमें और भी ज्यादा गाड़ियां चाहिए। फटाफट से इस अंकल को पहले तो यहाँ पर मारते हैं, मुझे इसकी बाइक चाहिए और हम जाने वाले अपनी अगली गाड़ी चुराने। तो गाइस अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो, जल्दी जल्दी लाइक कर दो। अगर आप लाइक और सब्सक्राइब करोगे तो आपको मेरे शोरूम पर मिलने वाला है बहुत सारा डिस्काउंट। आप इधर कोई भी गाड़ी खरीद सकते हो, आपको बहुत ही बड़े डिस्काउंट पर मिलने वाली है। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं अपनी अगली गाड़ी चुराने। तो गाइस यार अभी आप देख सकते हो हम लोग पहुंच चुके हैं लॉस सैंटोस के सबसे बड़े बैंक में। और गाइस यार इसका मेन एंट्रेंस तो इधर है, पर यहाँ पर बहुत सारे गार्ड्स खड़े, क्योंकि गाइस यार अभी अभी इस बैंक के अंदर एक बिलियनर की कार आई हुई है और गाइस यार उस गाड़ी को हम चुराने वाले हैं। और आप सोच रहे हो कि मैंने ये कैसा चश्मा पहन रखा है, तो मैं आपको दिखाता हूं इस चश्मे से क्या होने वाला है। ये देखो हीट विजन, इस चश्मे की मदद से हम सारे के सारे गार्ड्स जो अंदर खड़े हैं उनको देख पाएंगे। बस उसके लिए मुझे गेट को थोड़ा सा खोलना पड़ेगा। ओके डन। तो आप देख सकते हो हमारे हीट विजन ने सब का सब दिखा दिया कि कहां कहां पर गार्ड्स खड़े हैं। ये थोड़ी थोड़ी देर के लिए काम करता है, तो यहाँ पर बहुत सारे गार्ड्स और ऊपर भी बहुत सारे गार्ड्स दिख रहे हैं। पर गाइस मेरे पास एक आइडिया है, सामने गेट है, अगर मैं उसके अंदर घुस जाऊं तो मैं आराम से यहां से निकल लूंगा। तो फटाफट से छुप जाते हैं और चुपचाप चलते सारे गार्ड्स उधर देख रहे हैं। Let's go. और ये मैं अंदर आ गया और ये गार्ड भी उधर देख रहा है और मुझे जाना है ऊपर। नाइस, बहुत ही बढ़िया हमारा आइडिया ढंग से काम कर चुका है। और आप अभी देख सकते हो हम इन बैंक वालों के ऑफिस के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पर अपनी गन निकालेंगे और आप देख सकते हो हीट विजन की मदद से इन दोनों को भी हम यहाँ पर मारने वाले हैं। तो गाइस यार दो जनों को तो मार दिया, अभी बाकी सारे जनों को भी मारना है। पर गाइस यार मुझे आराम से मारना पड़ेगा क्योंकि नीचे बहुत ही ज्यादा जन है। अगर इन्होंने मुझे देख लिया तो ये मुझे बहुत ही बड़ा मारेंगे। पर मेरे पास एक आइडिया है खतरनाक ग्रेनेड्स लॉन्च करने का। ग्रेनेड्स लॉन्च करेंगे और खतरनाक सी आरपीजी भी।
और अब लगता है टाइम आ चुका है यहाँ पर अटैक करने का। तो गाइस इतनी सारी सिक्योरिटी है मतलब वो गाड़ी सही में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होने वाली है। सबको मारते मारते चलते हैं और यहाँ पर मैंने सबको मार दिया। चलो फटाफट से गाड़ी उठाते हैं। तो चलो यार फटाफट से बैंक के लॉकर की तरफ़ चलते हैं और बाकी जितने गार्ड्स हैं उन सबको मारते मारते चलेंगे। तुम्हारी ऐसी की तैसी, ये लो तू भी ले, सबको मारने वाला हूँ मैं। ये लो ये लो ये लो ये लो। यहाँ पर सही में बहुत ही ज़्यादा गार्ड्स है, इसका मतलब वो गाड़ी सही में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। तो गेट यहाँ पर खुल चुका है और अंदर भी मुझे थोड़े गार्ड्स दिख रहे, थोड़े स्मोक ग्रेनेड्स फेंक दिए जाए और ये मेरे पास मास्क पहना हुआ है तो मुझे तो यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। लेट्स गो, बहुत सारा स्मोक हमने अंदर फैला दिया है। अब बस हम पाँच तक गिनती गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच। तो चलो यार फटाफट से अंदर चलते हैं और मुझे पता ही था पूरा का पूरा स्मोक फैल चुका और सारे लोग मर चुके हैं। और ये क्या, ये गाड़ी तो मिल चुकी है मुझे। ये क्या गाड़ी है, ये तो पूरी गोल्ड की लग रही है। चलो इसको बाहर निकालते हैं। और गाइस अभी आप देख सकते हो ये गाड़ी यहाँ से बाहर निकल चुकी है और ये कहाँ जा रही है? एक सेकंड गाइस ये तो मैंने देखा नहीं था। इस गाड़ी के सिर्फ़ तीन टायर है, दो टायर आगे एक टायर पीछे, इसलिए इसको बैलेंस करना थोड़ा मुश्किल है। ये सही में बहुत ही खतरनाक है। पर गाइस ये गाड़ी पूरी बुलेट प्रूफ है तो ये पुलिस वाले तो मेरा कुछ नहीं कर पाएँगे। मैंने बैंक में हमला क्या किया, पूरे लॉस सेंटोस की पुलिस आ चुकी है। अबे हट जाओ तुम्हारी ऐसी की तैसी। ये ये ले। ओ गाइस ये गाड़ी सही में पावरफुल तो है, पूरी की पूरी पुलिस वालों की वैन को हिला डाला, इसको भी मारेंगे। अरे बच गया। जो भी सामने गाड़ी आएगी उसको हम उड़ाते जाएँगे क्योंकि ये गाड़ी सही में बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। तुम पुलिस वाले मुझे कभी नहीं पकड़ सकते। रुक जाओ अभी इनको बताता हूँ। एक तो एक टायर होने की वजह से मेरी गाड़ी इधर उधर ऊपर नीचे गिरे जा रही है। या, ये लो, इतना इतनी भी स्ट्रांग नहीं है कि सारी की सारी गाड़ियों को एक साथ हिला दे। अबे साइड हो जा, मुझे जाने दो। और वो कहाँ हवा में चली गई। तो यार यही बिल्कुल सही टाइम है यहाँ से एस्केप करने का। इस खतरनाक सी तीन पहियों वाली खतरनाक गाड़ी में अबे क्या कर रहे हैं पुलिस वाले। तो गाइस सर अभी हम निकल चुके हैं हाईवे की तरफ़ और गाइस बुलेट प्रूफ गाड़ी के अंदर भी इन्होंने छेद कर दिया है, पर कोई बात नहीं, अब हम जाने वाले सीधा अपने शोरूम पर। पुलिस वालों के हेलीकॉप्टर्स पीछे आ रहे हैं, पर मुझे लगता नहीं है मुझे पकड़ पाएँगे क्योंकि हमारे पास इतनी खतरनाक गाड़ी है। तो चलो यार फटाफट से अपने शोरूम पर चलते हैं और मैं अलग अलग रास्तों से जाने वाला हूं ताकि ये पुलिस वाले मुझे ट्रैक ना कर सके, पता चले ये शोरूम पर ही अटैक कर दें। चलो फटाफट से पुलिस एस्केप कराते हैं। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो हम इस खतरनाक सी तीन पहियों वाली गाड़ी को लेकर आ चुके हैं अपने शोरूम के अंदर और इसको फटाफट से खड़ा कर देते हैं यहाँ पर। इसके लिए अलग सी जगह होनी चाहिए क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो लेट्स गो फटाफट से इसको यहाँ पर खड़ा कर दिया जाए और डन।
अरे फ्रैंकलिन, ये गाड़ी तुम्हें कहां से मिली?
ये गाड़ी मैंने एक बैंक से चुराई है।
क्या?
बैंक से? हाँ बैंक से चुराइए, पर अभी मैं लेट हो रहा हूँ, मेरी ट्रेन जा रही है, मुझे अपनी अगली गाड़ी को चुराने जाना है। चलो फटाफट से ट्रेन को पकड़ते हैं। पकड़ो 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 पकड़ो, ये पकड़ ली। अरे मुझे लगा था मैं ये ट्रेन मिस कर दूंगा, पर गाइस हमने इस ट्रेन को पकड़ लिया है। और आप सोच रहे हो कि हम इस ट्रेन को क्यों पकड़ रहे हैं, क्योंकि गाइस अगली गाड़ी हमें इस अपनी ट्रेन के अंदर मिलने वाली है। एक सेकंड, ये तो गलत ट्रेन है, कौन सी ट्रेन के ऊपर चढ़ गया मैं? अरे इस पर तो वो गाड़ी है ही नहीं, मुझे लगा था इस वाली ट्रेन पर वो गाड़ी है, पर इस पर वो गाड़ी नहीं है, तो हमें यहाँ से उतर जाना चाहिए। तो चलो यार फटाफट से अपनी अगली गाड़ी की तरफ चलते, गलत ट्रेन में चढ़ गया था। तो यार अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि अब हम आखिरी फाइनल गाड़ियां अपनी चुराने वाले हैं। तो गाइस सर अभी हम लोग आ चुके हैं रेलवे की पटरी पर, अपना ट्रेन का वेट कर रहे हैं, कब आएगी हमारी ट्रेन। और ये क्या ट्रेन आ चुकी है। तो गाइस सर ये वाली बिल्कुल सही ट्रेन होने वाली है, इस पर ही हमें वो खतरनाक सी गाड़ी मिलने वाली है। तो चलो यार इसको फटाफट से पास आने देते हैं और ये हम चढ़ गए। Let's go, अभी हम ट्रेन पर चढ़ चुके हैं और इस ट्रेन पर हमें वो खतरनाक सी गाड़ी मिलने वाली है। देखते क्या है वो गाड़ी, कौन सी गाड़ी है, चलो चलते हैं। तो चलो यार फटाफट से पीछे वाले डब्बों में चलते। एक सेकंड, अबे यहाँ पर ये लोग क्या कर रहे हैं? मुझे लगा था इस ट्रेन पर कोई भी नहीं होगा, पर मुझे पीछे यहाँ पर लोग दिख चुके हैं। रुक जाओ, मुझे आराम से जाना चाहिए, मुझे मरना वरना नहीं है, इतना आगे आगे इतनी सारी गाड़ियां चुराने के बाद मैं मरना नहीं चाहता। चलो फटाफट से यहाँ से जंप मारेंगे और जंप भी सक्सेसफुल नहीं हुआ। तो गाइस यार मुझे लगता है मेरा लक धीरे धीरे खराब होता जा रहा है। इसका मतलब आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे, जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर दो ताकि हमारा लक बहुत ही ज्यादा बढ़ जाए। और इनको फटाफट से मारते हैं, तुम्हारी ऐसी की तैसी। ये लो, मुझे अपनी गाड़ी यहाँ पर दिख चुकी है। इन सभी लोगों को फटाफट से मारते हैं। और ये बिना गन के क्या कर रहे थे, लगता है इन्हें पता नहीं कि मैं कितना खतरनाक हूँ। और गाइस आप देख सकते हो हमें मिल चुकी है कैरेट कार। पहले हमने एक बनाना कार चुराई, उसके बाद ये खतरनाक सी कैरेट कार, ये भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया लग रही है। और आप देख सकते हो ये कितनी ज्यादा मस्त है ये कैरेट कार, इसको चलाने में भी बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। तो चलो यार एक और गाड़ी हमें यहाँ पर मिल चुकी है, ये बहुत ही ज्यादा फास्ट भी है, बाकी सारी गाड़ियों से सही में बहुत ही ज्यादा फास्ट है ये खतरनाक सी कैरेट कार। अब गाइस यार इसके बाद सिर्फ एक ही गाड़ी चुराना बाकी है, उसके बाद हमारा शोरूम हो जाएगा कंप्लीट और हम अपने शोरूम की ओपनिंग फाइनली कर पाएंगे। तो चलो यार फटाफट से चलते अपनी आखिरी फाइनल कार चुराने, फिर उसको और इस कैरेट कार को एक साथ ही रख देंगे अपने शोरूम में। चलो फटाफट से चलते हैं, लेट्स गो।
हा, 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 तुम लोगों का स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। मिलिए मेरी दो गर्लफ्रेंड से। आज हम सब करेंगे खतरनाक सा चैलेंज, ये डेडली रैम चैलेंज। और इस रैम चैलेंज में जो भी जीतेगा उसको मिलने वाली है ये रॉकेट कार। ऐसी दुनिया में सिर्फ एक ही है जो कि मेरे पास है। बाकी का चैलेंज मेरी गर्लफ्रेंड तुम्हें बताएगी।
तो मैं बताती हूँ तुम्हें इस चैलेंज में क्या करना है। सबको अपनी अपनी गाड़ी के अंदर बैठना है और इधर से अपनी गाड़ी को नीचे लेकर जाना है और इस रैंप से नीचे जाते जाना है। याद रखना ये रैंप बहुत ही ज्यादा फिसलन वाला है क्योंकि ये बर्फ के रैंप है और जो भी सारे के सारे रैंप्स को क्लियर करते करते फिनिशिंग लाइन पर पहुंचेगा वो इस चैलेंज का विनर होने वाला है।
बहुत बढ़िया, अब मैं ये गाड़ी लेकर जा रहा हूँ। फिनिशिंग लाइन पर तुम्हारा वेट करूंगा। जो वहां पर पहुंचा उसकी ये गाड़ी होने वाली है। और याद रखना ये रैंप बहुत ही खतरनाक है। मैं तो अपनी गाड़ी के साथ, मैं तो अपनी गाड़ी के साथ उड़कर इस रैंप को क्लियर कर दूंगा, पर तुम अपना अपना देख लेना। हाँ हाँ हाँ, चलो चैलेंज को शुरू करते हैं। सबसे पहले जाएगा सुपरमैन। ये क्या, सबसे पहली बार इस सुपरमैन की लगता है ये चैलेंज को एक ही बारी में खत्म करना चाहते हैं। मेरी बात सुनो, अगर इस चैलेंज को मैंने कंप्लीट किया तो क्या मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड भी रख सकता हूँ?
चल हट, हम तेरे साथ क्यों जाएंगे?
कोई बात नहीं, मेरी शादी पहले से हो रखी है। ओए ओए, ये तो बहुत ही फिसलन वाला है, और बचाओ।
और गाइस आप देख सकते हो सुपरमैन यहाँ पर निकल चुका है और इसकी गाड़ी तो फिसलते फिसलते नीचे जा रही है।
और मुझे लगा था बर्फ तो फिसलती नहीं है, पर ये तो बहुत ही तेज फिसल रही है। मेरी गाड़ी कहाँ जा रही है मुझे तो समझ भी नहीं आ रहा। अरे नहीं नहीं, अरे ये क्या हो गया?
और गाइस अभी आप देख सकते हो सुपरमैन यहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो चुका है और स्पाइडरमैन की बारी भी आ चुकी है।
अरे सबके सब साइड हो जाओ, मैं इस चैलेंज को कंप्लीट करने वाला हूँ।
एक सेकेंड, स्पाइडरमैन के पास तो गाड़ी चलाने का लाइसेंस भी नहीं है, वो कैसे चैलेंज कर रहा है?
क्या तुम्हारे पास गाड़ी चलाने का लाइसेंस नहीं है?
अरे है, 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 लर्निंग वाला लाइसेंस है।
अबे झूठ बोल रहा है, पंद्रह साल की उम्र में कौन सा लर्निंग लाइसेंस मिलता है?
अरे फ्रैंकलिन ये तुम क्या कर रहे हो, मुझे चैलेंज जीतने दो ना।
अबे तो वो गाड़ी जीत के करेगा क्या?
अरे मुझे बचाओ, अरे मैं कहाँ जा रहा हूँ?
और ये स्पाइडरमैन भी मुझे लगता है डिस्क्वालीफाई होने वाला है।
नहीं नहीं, मुझे डिस्क्वालीफाई नहीं होना।
और काइजर इसकी गाड़ी तो ऊपर नीचे गोल गोल घूमते घूमते फिनिशिंग लाइन की तरफ जा रही है।
अरे मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ।
तो गाइस सर अब यहाँ पर स्पाइडरमैन भी डिस्क्वालीफाई हो चुका है। तो गाइस सर मैंने आपको बोला था आखिरी गाड़ी हम चोरी करेंगे, पर गाइस सर हमें इस चैलेंज को कैसे भी करके कंप्लीट करना पड़ेगा।
रुक जाओ फ्रैंकलिन, पहले मैं जाऊंगा।
अरे अभी मेरी बारी, मैं जाऊंगा।
अरे फ्रैंकलिन मेरी बात समझो, मुझे बहुत तेज टट्टी आ रही है, मैं लड़कियों के सामने नहीं बोल सकता।
वो अच्छा आयरन मैन तुझे टट्टी आ रही है।
अरे फ्रैंकलिन तुमने क्यों बोला?
तो गाइस सर अभी आयरन मैन जाने वाला है क्योंकि उसको बहुत ही तेज टट्टी आ रही है, तो वो मेरे से पहले जाना चाहता है और मेरे से पहले डिस्क्वालीफाई होना चाहता है।
अब ऐसा नहीं होने वाला है, मैं अपनी टट्टी को रोक लूंगा पर इस चैलेंज को करके दिखाऊंगा।
अबे आयरन मैन चुपचाप जा टट्टी करने।
नहीं नहीं नहीं, अब मैं इस चैलेंज को जीत कर रहूंगा, देख लेना।
देखते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमारा आयरन मैन उड़ते उड़ते जा रहा है फिनिशिंग लाइन की तरफ, पर मुझे नहीं लगता ये पहुंच सकता है। आपको क्या लगता है फटाफट से कमेंट करके बता दो। और अगर आप चाहते हो मैं ये चैलेंज जीत जाऊं तो कमेंट करके गुड लक फ्रैंकलिन कमेंट कर देना। जितनी ज्यादा कमेंट होंगे उतना ज्यादा मेरे चांसेस बढ़ने वाले हैं इस चैलेंज को जीतने के। तो जल्दी जल्दी लिख दो।
मैं तो पहुंचने वाला हूँ।
और ये क्या, फैन ने मारी ठोकर और फिनिशिंग लाइन के बहुत ज्यादा पास आकर भी आयरन मैन हो चुका है डिस्क्वालीफाई।
तुम्हारी बारी आ चुकी है।
हाँ मेरी बारी आ चुकी है और मैं अपने साथ अपनी कैरेट कार भी लेके आया हूं। तो गाइस ये कैरेट कार हमारी मदद करने वाली है इस चैलेंज को जिताने में। लेट्स गो, फटाफट से चलते हैं और इस चैलेंज को जीत कर दिखाते हैं। तो गाइस ये आखिरी बार होने वाला है, जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ये आखिरी मौका मिलने वाला है क्योंकि गाइस इसके बाद या तो वो गाड़ी हमें मिलेगी या तो मैं नीचे जाकर गिर जाऊंगा और हम अपने शोरूम को कभी भी ओपन नहीं कर पाएंगे। तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में गुड लक फ्रैंकलिन कमेंट कर दो। और हमारा कैरेट आप देख सकते हो कैसे चलता जा रहा है और ये सीधा हम यहाँ पर हो चुके हैं। आराम से आराम से हमें जाना पड़ेगा और इस पूरे चैलेंज को कंप्लीट करना होगा। चलो चलो चलो, सामने फिनिशिंग लाइन आ चुकी है, गाड़ी मेरी कंट्रोल में आ चुकी है और वो फैन और वो फैन मुझे बस मार नहीं पाता। एक और फैन, एक और फैन से बचते बचाते मैं जा रहा हूं फिनिशिंग लाइन पर, आराम से आराम से, और बस थोड़ा सा ही बचा है। और गाइस आप देख सकते हो क्या एक खतरनाक सी लैंडिंग मैंने कर ली है अपनी कैरेट कार के साथ, वो भी फिनिशिंग लाइन पर।
बहुत बढ़िया फ्रैंकलिन, तुम ये रॉकेट कार जीत चुके हो, बधाई हो।
अरे थैंक यू अंकल। तो गाइस और फाइनली हमें ये रॉकेट कार मिल चुकी है और आप देख सकते हो ये गाड़ी कितनी ज्यादा लंबी है।
फ्रैंकलिन मैं ये कैरेट कार रख लूंगा।
अबे तेरी बूढ़े निकल यहाँ से, कैरेट कार मैं ही रखूंगा। तो चलो यार फटाफट से इन दोनों गाड़ियों को लेकर चलते हैं अपने शोरूम पर। तो गाइस यार फाइनली हमारा शोरूम बिल्कुल रेडी है स्टार्ट होने के लिए और उसकी ओपनिंग भी यहाँ पर हो चुकी है। और गाइस यार ये रहा हमारा शोरूम। जब ये वीडियो स्टार्ट हुई थी ये पूरा का पूरा शोरूम खाली था, पर अब हर जगह गाड़ियां गाड़ियां गाड़ियां। यहाँ पर ही हमारा खतरनाक सी रॉकेट कार जो कि हमने आखिरी में जीती, और ये कैरेट कार, बनाना कार और एक खतरनाक सी जो बैंक से चुराई थी गोल्ड की कार। तो गाइस यार मैं बताता हूं कि होने क्या वाला है। सबसे पहले कस्टमर यहां से आएंगे, यहां पर साइमन बैठा रहेगा, वो इन सबको गाड़ियां दिखाएगा। अगर आपको रॉकेट वाली गाड़ी पसंद आई तो आपको आना है इधर ऑफिस में, यहाँ पर सारी की सारी बात होने वाली है, पेमेंट कैसे होगी और गाड़ी की डिलीवरी की। आप करो पेमेंट और आपके घर पर पहुंच जाएगी सारी की सारी गाड़ियां। तो गाइस यार फटाफट से कमेंट करके बताना इन सब में से फेवरेट गाड़ी आपको कौन सी लगी। मुझे तो ये बनाना कार बहुत ही अलग लगी, पर सबसे खतरनाक वो रॉकेट कार। जल्दी जल्दी कमेंट करके बता दो सबसे अच्छी गाड़ी आपको कौन सी लगी। और गाइस यार आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं इसलिए वीडियो फटाफट से कमेंट करके बता दो। और गाइस यार Instagram और discord डिस्क्रिप्शन पे वापस जाके ज्वाइन फॉलो करना, और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।